हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू माई चैनल इंगलिश विच्छागन रोड़ा फ्रेंड्स आज मैं आप लोगों के लिए रिविंदर ना टैगोर के फेमस वर गितांजली की सोंग नंबर टैन की लाइन टो लाइन एक्स्प्रेमेशन लेकर आया हूँ आई होप यह फ्रेंट्स वीडियो आपको एक्जाम में हैलफू लोगा लेट अस्टार्ट हेर इस दाई फुट स्टूल बहुत अच्छी मेजरी यूज करते हैं फुट स्टूल का मतलब होता पाइदान जैसे कि मैंने इस इमेज में आपको दिखाया है वो कहते हैं कि यह होते हैं जहां पूरेस्ट करीब लोलेस्ट एंड लोस्ट वो लोग जिने समाज दुनिया ने पैचानने से इंकार कर दिया है अपनाने से इंकार कर दिया है जहां वो लोग रहते हैं भगवान के चरन वहीं होते हैं when I try to bow to thee जब मैं आपके सामने जुकने की कोशिश करता हूँ कि मैं भगवान के चरनों तक पहुँच सकूँ मैं ऐसी कोशिश करता हूँ my obeisance, मेरी जो pride है cannot reach down to the depth where thy feet rest among the poorest and lowliest and lowest तो कहता है कि मैं वहां तक उस गहराई तक मैं नहीं जुक पाता हूँ मैं आपके चरनों को पाना चाहता हूँ पर मैं उसे नहीं पापाता हूँ जहां तक आपके चरन उन गरीब, उन लोलस्ट, उन पूरस्ट और lost people के बीच में हैं वहां तक मैं नहीं जुख पाता हूं और क्यों नहीं जुख पाता हूं इनका next टेंजा में वांसवर देते हैं Pride can never approach to wear the weakest in the clothes of the humble among the poorest and loveliest and lost वो कहता है कि जब हमारे मन में एहंकार होता है एहंकार होता है तो हम वहां तक कभी नहीं पहुँच पाते हैं जहां आप उन poorest and lawless and lost people के बीच में humble clothes में जब आप चलते हैं तो आपके चरनों तक पहुँचने की कोशिश तो मैं बहुत करता हूं लेकिन मेरे मन में जो एंकार की बावना है जो गरव की बावना है उसके कारण मैं वहां तक नहीं पहुच पाता हूं जहां तक आपके चरन है जहां आप समन्य कपड़ों में उन लोगों के बीच में घूमते हैं My heart can never find its way to wear the keepest company with the companionless among the poorest and lawless and lost वो कहता है कि मेरा दिल कभी भी वो रास्ता ही नहीं ढूंड पाता है जिस रास्ते पर आप इन गरीब इन समाज के जो ठुकराए हुए जो समाज जिनने जिनको अपनाने से इंकार कर दिया है उन लोगों के बीच वो जो companionless लोग हैं जिनका कोई संगी साथी नहीं है आप उन लोगों के बीच में प्रबू जब आप उनके साथ में उनका संगी साथी बन कर रहते हो तो मेरा दिल कभी उस रास्ते को ढूंड ही नहीं पाता है जिस रास्ते पर आप रहते हो क्योंकि मेरे मन के अंदर तो एंकार की भावना है प्राइड की भावना है तो वो प्राथना करते हैं बगवान मेरे मन से उस प्राइट की भावना को दूर कीजिए ताकि मैं आपके चर्णों को पास सकूँ आपके साथ रह सकूँ वो बगवान को पाना चाहते हैं लेकिन सबसे बड़ी प्रोब्लम जो उनके सामने आती है वो है एंकार की भावना तो वो रिक्वेस्ट करते हैं कि उस एंकार की भावना को भगवान धूर करें आई हो फ्रेंट्स ये छोटा सा वीडियो आपको एक्जाम में हलफूल होगा आपने अपना कीमती समय इसके लाव को आपको बहुत बहुत नयवाद आपका दिन शुबो have a good day thank you very much